Hi everyone, welcome back to my channel. तो ब्लॉग की स्टार्टिंग हो रही है प्यारे प्यारे मैंगोज से। मैंगो का सीज़न चल रहा है, केसर मैंगो थे ये। और यहाँ पे भिगोई हुई है हमने तुअर की दाल, क्योंकि हम लोग आज बना रहे हैं खिचड़ी और कढ़ी। और ये खिचड़ी कढ़ी हमारे गुजरात में काफ़ी फेमस है और थर्सडे के दिन जनरली बहुत सारे लोग ये बनाते हैं। तो उसके लिए मम्मी कुछ तैयारियां कर रही हैं, मैं आपको अभी बताती हूँ क्या कर रही हैं वो। पहले उन्होंने दाल भिगो दी, चावल भिगो दिए खिचड़ी के लिए, और अब कढ़ी के लिए कुछ वो पीसने वाली हैं। तो क्या पीसने वाली है? गुजराती कढ़ी बन रही है। जिसको इंटरेस्ट है गुजराती कढ़ी सीखने में वो ध्यान से देखें। यहाँ भाभी कट करके दे रही है मम्मी को। इसमें है ग्रीन चिली, गार्लिक और जिंजर, यानी कि हरी मिर्च, अदरक और लहसुन। ये तीन चीज़ें मम्मी पीसने वाली हैं कढ़ी के लिए। इसमें और भी बहुत कुछ डालने वाली हैं, वो मैं आपको बताती हूँ। थोड़ा सा कड़ी पत्ता डाला है, देखिए साइड पे ये रहा, और थोड़ा सा जीरा डालेंगी वो, ठीक है। तो ये टोटल इतनी चीज़ें इसके अंदर हमें पीस लेनी है। ये कढ़ी की तैयारी हो रही है, फिर मैं आपको खिचड़ी का बताऊंगी। तो यहाँ पे मम्मी पीस रही हैं, मैं भी मम्मी से सीख रही हूँ। मम्मी का स्टाइल थोड़ा अलग है कढ़ी बनाने का। और यहाँ पे प्रिशा बना रही है रस, मैंगो रस। ये बहुत टेस्टी लगता है और गुजरात में लोग बहुत ज़्यादा खाते हैं मैंगो की सीज़न में। तो ये हमारे ऑलमोस्ट रोज़ बन रहा है। तो यहाँ पे मम्मी ने पेस्ट बना लिया है अदरक लहसुन का और जिंजर का, सॉरी अदरक लहसुन और हरी मिर्ची जीरा, ये सब का पेस्ट बना लिया। और ये मम्मी क्या करी है पता है, ये मम्मी ने थोड़ी सी दही ली है जिसमें थोड़ी सी शुगर डाली है और थोड़ा सा नमक, और जो भी बेसन कढ़ी में पड़ने वाला है ना मम्मी इसमें मिला के और फिर चला लेंगी मिक्सर में। वो कहती हैं ऐसा करने से बहुत अच्छे से मिक्स हो जाती हैं सारी चीज़ें, नहीं तो कई बार बेसन में गुलियाँ रह जाती हैं। तो गुजराती कढ़ी जो होती है उसमें बेसन बहुत कम पड़ता है। मम्मी ने सिर्फ दो छोटे चम्मच लिया, आपने देखा। और चीनी थोड़ी सी पड़ती है क्योंकि खट्टी मीठी बनती है गुजराती कढ़ी। तो ये पूरा पेस्ट मम्मी ने इसमें चला लिया। चलाने का सिर्फ एक ही रीज़न है कि बहुत अच्छे से मिक्स हो जाता है, और कोई रीज़न नहीं है कभी आपको कन्फ्यूज़न हो जाए कि क्यों चलाया है। तो अब इसमें बाकी के मम्मी इंग्रेडिएंट्स डालेंगी, जिसमें इन्होंने जो अदरक लहसुन और हरी मिर्ची का पेस्ट बनाया है वो खूब सारा डाल रही हैं वो, क्योंकि इसके अंदर कड़ी पत्ता भी है तो एक बहुत बढ़िया वाला फ्लेवर भी इसके अंदर आ जाएगा। तो ये डाल दिया। इसके बाद इसमें हम और पानी ऐड करेंगे, दही और ऐड करेंगे और फिर से एक बार रवई से चला लेंगे। आप हैंड ब्लेंडर वगैरह, इलेक्ट्रिक ब्लेंडर वगैरह से चला सकते हैं, ठीक है। तो ये जो कढ़ी होती है ना, ये थोड़ी सी पतली बनती है, नॉर्थ इंडियन कढ़ी से बिल्कुल अलग होती है। आपके लिए बिल्कुल नई चीज़ होगी, जो लोग नॉर्थ इंडियन हैं या कहीं और रहते हैं गुजरात के सिवाय, उनके लिए बहुत डिफरेंट कढ़ी होने वाली है। ये खट्टी मीठी बनती है, इसलिए इसमें चीनी डाली है हम लोगों ने, थोड़ी सी, ज़्यादा नहीं, थोड़ी सी। नमक ऑलरेडी पड़ चुका है जब हमने दही को चलाया था। अब इसमें पानी पड़ेगा, पानी थोड़ा ज़्यादा, आप कंसिस्टेंसी थोड़ा ध्यान से देख लीजिए। थोड़ी सी पतली बनती है ये कढ़ी। इसका तड़का भी बहुत स्पेशल होता है और ये लगती बहुत टेस्टी है। तो यहाँ पे मम्मी ने लगभग लगभग मैं बोलूँ तो दो सौ ढाई सौ ग्राम दही तो ली ही है और दो छोटे चम्मच बेसन है। और अब इसको रवई से एक बार फिर से चला लेंगे और अब इसको गर्म होने रखेंगे। इस कढ़ी की एक खासियत मैं आपको बताती हूँ, उसको ज़्यादा देर गर्म नहीं करना होता है, हल्की गैस पे थोड़ी देर के लिए गर्म करते हैं, बस कि कढ़ी गर्म हो जाए और बीच बीच में चलाते रहना है।
ज़्यादा तेज़ गर्म मतलब ज़्यादा नहीं उबालना है, नहीं तो ये गाढ़ी हो जाती है। बस इसी तरह की कढ़ी बनती है गुजरात में। तो अब मैं आपको दिखाती हूँ, ये साइड पे हल्की गैस पे रख दिया है। खिचड़ी के लिए क्या कर रहे हैं हम लोग तो ये दाल चावल भीगे हुए तैयार रखे हैं। और ये वाली खिचड़ी जो है, अरहर के दाल की खिचड़ी, तुअर दाल की खिचड़ी, ये देसी घी में तो छौंक लगता है इसका, तड़का लगता है। और ये मम्मी का स्टाइल है, मेरा स्टाइल थोड़ा डिफरेंट है, बट मम्मी कैसे बना रही है वो दिखाती हूँ आपको। इसमें मम्मी डाल रही हैं अदरक और लहसुन का पेस्ट, इसमें हरी मिर्ची मम्मी ऐड नहीं करती, अलग से उन्होंने थोड़ी सी लहसुन और थोड़ा सा अदरक लेके उसका पेस्ट बनाया। वो बोल रही थी कि बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है, तो मैं कहा चलो आपके साथ जब बना ही रही है तो मैं शेयर कर दूँ। ये आप कभी भी झटपट आप दोपहर में बना के खा सकते हो, किसी दिन ज़्यादा काम करने का मूड नहीं है। ऊपर से हल्दी डलेगा और बस इसके अलावा इसमें नमक जाएगा, लाल मिर्ची वगैरह कुछ नहीं जाएगा। सिर्फ इसमें अदरक, लहसुन का पेस्ट और हल्दी और नमक, ये इतना ही जाएगा। और देसी घी में इसका तड़का लगाइएगा, बहुत अच्छी लगती है। थोड़ा सा मम्मी इसको स्टर कर लेगी और इसके बाद इसके अंदर मम्मी डालेंगी तुअर दाल और चावल जो भीगा के हमने रखे हैं। और पानी अंदाजे से डालती हैं वो, आप आपके हिसाब से डाल सकते हो। तो ये दाल हमने काफ़ी देर पहले भिगोई थी तो बहुत अच्छे से गल जाने वाली है। तो बस अब पानी डाल देंगे और इसमें दो तीन सीटियाँ लगा लेंगे। फिर मैं आपको तड़का दिखाती हूँ। कढ़ी का तड़का बहुत स्पेशल होता है गुजराती कढ़ी का। तो आज मैं आपके साथ एक बहुत इंपॉर्टेंट बात करने वाली हूँ। मैंने आपको कुछ दिन पहले व्लॉग में बताया था कि मैं उलझन में हूँ, कुछ परेशानी है मन में। तो क्या परेशानी है, क्या नई बात हुई है, किस वजह से मन परेशान है, वो मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ। बस ये रेसिपी शेयर करने के जस्ट बाद ध्यान से देखिएगा व्लॉग। तो अब मम्मी ने इसमें हरा धनिया डाल दिया। ये कढ़ी खूब अच्छे से गर्म हो चुकी है, गैस बंद कर दी है। कढ़ी को ज़्यादा उबालना नहीं है, नहीं तो गाढ़ी हो जाती है। ये मम्मी ने रखा है देसी घी, आप तेल भी ले सकते हो। इसके अंदर थोड़ा सा ज़ीरा डाला है और थोड़ी सी राई पड़ेगी। राई ऑप्शनल है, वैसे मम्मी कह रही थी राई वो कभी डालती हैं कभी नहीं। और इसके अलावा इसके अंदर क्या आ जाएगा, थोड़ी सी लौंग, थोड़ा सा तज यानी कि सिनेमन और लाल मिर्ची का एक पीस, वो जो सूखी लाल मिर्च होती है, हींग, ये इतनी चीज़ें इसके अंदर जाती हैं। लेकिन पहले मम्मी वेट कर रही हैं जीरा ज़रा अच्छे से तड़क जाए। हाँ, थोड़े से मेथी सीड्स भी डाल सकते हो, ठीक है, वो ऑप्शनल है। और ये कड़ा, ये कड़ी पत्ता, कड़ी पत्ता सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, उसी से फ्लेवर आएगा। और ये है सिनेमन और लौंग, ठीक है, ये डाल देना है। और इसके बाद इसमें जाएगा, जैसे मैंने बताया, सूखी लाल मिर्ची का एक पीस। ये हींग डाला मम्मी ने लास्ट में, नहीं तो जल जाता है हींग, इसलिए लास्ट में डालती हैं वो। और ये पूरा लाल मिर्ची का एक पीस डाल दिया। ये हो गया तड़का तैयार हमारा। ये बन गई हमारी गुजराती कढ़ी। ये बहुत टेस्टी लगती है क्योंकि खट्टी मीठी होती है। तो हमारा लंच बिल्कुल रेडी होने वाला है। खिचड़ी बिल्कुल सिंपल बनी है, सादी खिचड़ी कहते हैं इसे यहाँ गुजरात में, जिसमें ना राई ना ज़ीरे का तड़का लगा है। बिल्कुल सिंपल खिचड़ी है, यहाँ रेडी हो गई है। और हम लोग लंच कर लेते हैं और उसके बाद मुझे आपको मेरी जो उलझन मन में है वो बतानी है बैठ के।
आफ्टरनून, कैसे हो आप सब?
तो मम्मी ने आज खिचड़ी और कढ़ी बनाई थी और पूरी रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर करने की कोशिश की है। बहुत टेस्टी बनी थी और इस तरह से आप लोग भी ट्राई करना। अभी साढ़े तीन बजे का वक्त है और मैंने अभी एक शूट किया है और फिर मैंने सोचा थोड़ी देर आपसे बात करूँ। बस आप लोगों के लिए कुछ फीलिंग्स उमड़ रही थी और मैंने कैमरा ऑन किया। जब से विवेक का वो कैंसर का शुरू हुआ है तब से लेके आज तक मैंने हार्डली कभी प्रिशा सबको हार्ट दिया होगा ना, कमेंट के रिप्लाई भी नहीं किए, लेकिन कि फिर भी आप लोगों ने मेरा साथ नहीं छोड़ा और आपने हमेशा मेरे व्लॉग्स प्यार से देखे। मैं ये जानते हुए भी, मतलब आप लोगों ने ये जानते हुए भी कि मैं आपका रिप्लाई नहीं करूँगी और कई बार हार्ट भी नहीं दूँगी, ये भी आपको पता है, क्योंकि जनवरी से लेके जो अभी तक कितने महीने हो चुके हैं मैंने कभी किसी को हार्ट या रिप्लाई हार्डली दिया होगा, क्योंकि मैं मेरी ज़िंदगी में ही बहुत ज़्यादा उलझ गई थी और अभी भी थोड़ी बहुत उलझी हुई हूँ, जिस वजह से मैं किसी को रिप्लाई नहीं कर पाती। अभी थोड़ी देर पहले की बात है, बैठी हुई थी खाना खा के और मैं ऐसे ही सबके कमेंट्स रीड कर रही थी, तो साथों साथ हार्ट भी दे रही थी और रिप्लाई भी कर रही थी कुछ लोगों को। आँख में से आंसू निकल आए कि मतलब इतने प्यारे कमेंट्स आप लोग करते हो, आप लोग मेरी हिम्मत हो यार, मेरी इंस्पिरेशन हो और दिल से सलाम है आप लोगों को, दिल से, तहे दिल से सलाम है, मेरी आत्मा से सलाम है कि ये जानते हुए भी कि मैं रिप्लाई नहीं करूँगी, हार्ट नहीं दूँगी, आप लोगों ने मुझे कमेंट करना नहीं छोड़ा, कभी मुझसे नाराज़ नहीं हुए, कभी ऐसे नहीं सोचा कि रुचि दीदी तो रिप्लाई ही नहीं करती, इनको क्या कमेंट करना या इनको क्या कुछ कहना अच्छी चीज़। इतने प्यारे प्यारे कमेंट्स आए हैं मुझे जनवरी से लेके अब तक, जब से विवेक का कैंसर का ऑपरेशन हुआ तब से अब तक कमेंट्स इतने प्यारे हैं ना कि मैं ये बोल सकती हूँ कि अगर आप लोगों के इतने प्यारे कमेंट्स और आप लोगों का इतना प्यारा साथ है ना मेरे साथ, तो मुझे किसी चीज़ की कमी नहीं है, पूरे दुनिया का ख़जाना है मेरे पास। जो कि मैंने मेरे कम्युनिटी पोस्ट पे भी कुछ दिन पहले ये चीज़ डाली थी। कुछ दिन पहले भी मैंने ऐसे ही कुछ कमेंट्स पढ़े थे और मुझे अच्छा लगा था और मैंने वो कमेंट्स कम्युनिटी पे डाले थे। जब भी मैं आप लोगों के कमेंट्स पढ़ती हूँ ना, मुझे रियलाइज़ होता है कि how special I am, I am a lucky person कि जिसे इतने सारे लोग इतना प्यार करते हैं और इतना पैम्पर करते हैं। और आप इसका मतलब बिल्कुल ये मत लेना जो मैं आप लोगों को रिप्लाई नहीं करती, हार्ट नहीं देती, कि मैं आपसे प्यार नहीं करती या मैं आपको आपकी केयर नहीं करती। बहुत केयर करती हूँ, बहुत प्यार करती हूँ, बस उलझ गई हूँ मैं अपनी चीज़ों में, जो चीज़ें मेरे साथ चल रही हैं। आप भी समझ सकते हो कि कैंसर एक वर्ड ऐसा है कि जिसकी ज़िंदगी में एक बार आ जाए ना तो वो इंसान काफ़ी टाइम तक परेशान रहता है। नो, विवेक ठीक है, ऐसा कुछ नहीं है कि वो परेशान है या उस बीमारी से रिलेटेड अभी कोई बात रह गई है, ऐसा ज़रा भी नहीं है। पर होता है ना, मतलब थोड़ा मन में परेशानी रहती है। अभी भी कुछ प्रोसीडिंग्स हैं जो चल रही हैं। प्रोसीडिंग से मतलब है, देखिए यहाँ बैठ के पढ़ रहा है, क्योंकि इसकी इलेवेंथ की पढ़ाई स्टार्ट हो चुकी है।
बहुत सारी। अभी मेरा लेक्चर है पंद्रह मिनट बाद।
उसके पास टाइम ही नहीं होता है आराम करने का। तो कुछ
दोपहर हो रही है और मैं पढ़ रही हूँ और सच में आप लोग बहुत बहुत मतलब मैं पता है जल्दी से जल्दी कोविड ख़त्म हो, बस उसी की प्रे करती हूँ। जैसे ही ख़त्म होगा, वैसे ही हम कोई बड़ी सिटी में मतलब गेट टुगेदर रखेंगे और एक छोटा सा उसी टाइम पे मतलब जब आप लोग सब हमें मिलने आओगे तो हम आपको एक गिफ्ट भी देंगे हमारी तरफ़ से। और थैंक यू सो मच इतना हमें प्यार देने के लिए और इतना, और thank you to haters also वो हमें मोटिवेट करते हैं आगे बढ़ने के लिए। सभी को थैंक यू और बस क्या ही बोलूँ, मम्मा बहुत मतलब लकी है और मम्मा की वजह से हम भी लकी है।
thank you so much because मुझे तो पता ही नहीं था लोग इतना प्यार करते हैं, क्योंकि मैं आपसे झूठ नहीं बोल सकती।
अरे।
जनवरी से लेके अब तक मैंने कभी रीड किए होंगे ज़्यादा। जनवरी में तो मैं बिल्कुल रीड नहीं कर पाई, जनवरी फरवरी तो, क्योंकि उस टाइम पे उनका कैंसर का ऑपरेशन हुआ था, मैं बहुत परेशान चल रही थी। लेकिन हाँ, एक नज़र ज़रूर मारती थी, क्योंकि उसी में से तो मुझे हिम्मत मिलती थी। You know इतना बड़ा ऑपरेशन, इतनी बड़ी बात, मैं बिल्कुल अकेली थी हॉस्पिटल में, तो वो कमेंट्स ने ही मुझे कांस्टेंट हिम्मत दी थी। उस टाइम पे भी सबने जो साथ दिया ना, मैं कभी नहीं भूल सकती। मुझे हॉस्पिटल में फ़ोन तक आए हैं, क्योंकि मैंने बता दिया था कि मैं सिड्स हॉस्पिटल में हूँ जब कैंसर का ऑपरेशन था, तो बहुत सारे लोगों ने सिड्स का नंबर ढूंढ के वहाँ फ़ोन किया था। कुछ लोग मुझे ढूंढते ढूंढते मिलने भी आए थे, जो मैंने शूट भी किया था। तो मैं आज कह सकती हूँ ये चीज़ कि मैं बहुत धनी हूँ, धनवान हूँ, क्योंकि मेरे पास आप लोगों का प्यार और सपोर्ट है। और इतने अच्छे कमेंट्स आते हैं ना, तो उसमें से एक कमेंट पढ़ के सुनाऊंगी जो मैंने कुछ दिन से मेरे पास रखा हुआ है। भगवान आपको हमेशा सुहागन रखे। आपने विवेक जी को सेकेंड टाइम हॉस्पिटल से अच्छे करके घर लेके आए हो। आप एक पतिव्रता औरत हो। माता सीता ने भगवान राम के साथ चौदह साल का वनवास साथ में किया था। आपने भी सीता माता की तरह कभी उनको अकेला नहीं छोड़ा, आप उनकी सीता हो। ये कुछ दिन पहले आया था, मैंने कम्युनिटी पे भी डाला था। ऐसे तो बहुत कमेंट्स है, मैं किसके साथ अन्याय करूं, क्योंकि बहुत सारे कमेंट मुझे बोलने पड़ेंगे। यमराज से बचा के आप अपने पति को दो बार लाई हो, आप बहुत महान हो, ऐसा सब बहुतों ने लिखा है। आप रियल इंस्पिरेशन हो दीदी, कभी खुद को अकेला मत समझना। देखिए, मैं सबके कमेंट अलग अलग तो नहीं पढ़ पाऊँगी, लेकिन मुझे एक कंक्लूज़न याद है कमेंट्स का। एक कंक्लूज़न मैं बता सकती हूँ कि कमेंट यही थे उस टाइम पे कि दीदी अपने आप को बिल्कुल अकेला मत समझना, हम सब आपके साथ हैं। और इतनी दुआएं दी हैं लोगों ने दिल से, इतनी दुआएं दी हैं। और मैं जानती हूँ जब इतने सारे लोगों की दुआएं किसी के साथ हों तो उसके साथ कुछ बुरा नहीं हो सकता है। तो मैं ये कह सकती हूँ कि ये जो ज़िंदगी मुझे फिर से मिली है, विवेक को जो मिली है, तो उसमें कहीं ना कहीं आप लोगों का हाथ है, आपका प्यार है, आपकी दुआएं हैं कि ज़िंदगी फिर से ठीक हो रही है। नो डाउट मैंने बहुत हिम्मत की है, लेकिन उस हिम्मत पे साथ आप लोगों ने दिया है, क्योंकि मैं तो बहुत अकेली थी उस टाइम पे, बहुत अकेली थी।
आ, मैंने फेब्रुअरी से जो स्ट्रगल शुरू किया है वो एक्चुअली अभी तक चल रहा है। अभी जो विवेक का सेकेंड ऑपरेशन हुआ था जिसके तुरंत बाद उनको कोविड हो गया था, स्टोमा रिमूवल वाला, आपको पता है उनका पेट अभी तक चिपका नहीं है। तो आप समझ लो कि वो स्ट्रगल जो चल रहा था वो अभी तक चालू है। डॉक्टर को दिखा दिया है, डॉक्टर ने बोला है कि वो चिपक जाएगा, थोड़ा टाइम लगेगा। कुछ दवाइयाँ भी दी हैं और उन्होंने कहा है कि अगर नहीं चिपकता है तो फिर हम सफाई करके स्टिच कर देंगे, जिसके लिए अभी कुछ दिनों के बाद हमें जाना है सूरत। नहीं, ही इज़ आउट ऑफ डेंजर, आप लोग चिंता मत करना। लेकिन आ, कह सकते हैं कि वो स्ट्रगल अभी भी चल रहा है, मतलब हम ऑलमोस्ट उससे बाहर हैं, लेकिन अभी भी कुछ चीज़ें हैं जो पूरी तरह से सेटल होनी बाकी हैं। और जिस वजह से मैं काम तो करती हूँ मेरा, बिकॉज़ फैमिली को रन करना है तो काम करना है। आपको भी पता है अभी विवेक इस टाइम पे ठीक नहीं है, वो अपने बिजनेस पे ध्यान नहीं दे पा रहे, कहीं से अर्निंग नहीं है, तो वो अर्निंग्स मुझे ही करनी है और मुझे ही घर चलाना है। एंड uh, बस ये आँख में जो आंसू आए ना, ये थोड़ी सी इमोशनल हो गई मैं आज आप लोगों के लिए कि आपके प्यार ने मुझे बहुत कुछ दिया है। शायद मेरी ज़िंदगी जो ठीक ठाक है और जो मेरा सुहाग बना हुआ है और जो भी कुछ ज़िंदगी में खुशी है, शायद आपकी दुआओं की वजह से है। और कहीं ना कहीं मेरा घर चल रहा है वो भी आपकी वजह से चल रहा है, मैं झूठ नहीं बोल सकती।
रो मत।
Credit goes to you because जैसे कि आपको पता है अभी विवेक घर पे हैं, अपना बिजनेस नहीं संभाल पा रहे और कोई भी इंसान ऐसे कंडीशन में कुछ नहीं कर सकता, बहुत मजबूर हो जाता है। उस टाइम पे आप लोगों ने मुझे, you know, मैं ये कभी नहीं भूल सकती कि मेरा चैनल ज़रूर है लेकिन उसको सक्सेसफुल आपने बनाया है। आ, अगर आप लोग नहीं देखेंगे तो इस चैनल का कोई वजूद नहीं है और इसी चैनल से मेरी अर्निंग्स है और इसी चैनल से मेरा घर चल रहा है और इसी चैनल से मैं अपने हस्बैंड का इलाज करवा रही हूँ। जो भी उनकी ट्रीटमेंट्स चल रही हैं वो सब कुछ इसमें से ही हो रहा है। तो आपने मुझे कहीं ना कहीं काबिल बना के रखा हुआ है। बस इसीलिए आज मैं थोड़ी इमोशनल हो गई क्योंकि अपने आप में और अपनी प्रॉब्लम्स में मैं इतनी खो गई थी कुछ टाइम से, तीन चार महीनों से विवेक को देखना। मैं स्वार्थी नहीं हूँ, आप ऐसा मत सोचना, बिल्कुल भी स्वार्थी नहीं हूँ, लेकिन आ, इतनी परेशानी किसी की भी ज़िंदगी में एक साथ आ जाए जितनी परेशानी मेरे साथ आई, आपको सब कुछ पता है, आपसे कुछ छुपा नहीं है। तो कोई भी इंसान आ, कुछ टाइम के लिए अपनी चीज़ों में खो जाता है, तो मैं भी अपनी चीज़ों में खो गई थी सब कुछ ठीक करने में, क्योंकि एक के बाद एक हॉस्पिटलाइजेशन, डॉक्टर के चक्कर लगाना, रोज़ नई नई बातें पता चलना, उनको एडजस्ट करना, डाइजेस्ट करना। उसके बाद घर पे आए तो एक और नया टास्क था मेरे सामने कि विवेक बहुत ज़्यादा वीक हो चुके थे, उनसे बैठा भी नहीं जाता था, स्टार्टिंग में तो चला भी नहीं जाता था, याद है प्रिशा?
तो उनको पहले वाला विवेक बनाने का एक टास्क था हमारे सामने, मेरे और मम्मी के सामने। लेकिन हम डरे नहीं, उनको खुश रखा, वो किया। तो उनको कॉन्स्टिपेशन का प्रॉब्लम हुआ। उसके लिए फिर फ़ोन किए डॉक्टर्स को, मिले हम लोग। उसके बाद जो स्टोमा रिमूवल के बाद जो एक डेढ़ महीना लगता है पेट को चिपकने में, आपको अगर किसी को पता हो स्टोमा रिमूवल के बाद स्टिचेस पूरी नहीं लगाई जाती हैं, थोड़ा सा गैप छोड़ा जाता है, खुला हुआ मतलब जहाँ से ड्रेनेज होती है मतलब कुछ भी गंदा है तो वो निकल जाता है, वहाँ बैंडेज करना पड़ता है यहाँ पे। तो वो उनका कांस्टेंट तभी से चल रहा था कोविड के डे वन से, क्योंकि कोविड तो उनको सेकेंड ऑपरेशन के टाइम से लग गया था। तो आप मानेंगे वो डेढ़ दो महीने में, डेढ़ दो महीने में चिपक जाता है।
हाँ।
लेकिन आप मानेंगे अभी कितना टाइम हो गया, अभी तक उनका पेट चिपका नहीं है। तो डॉक्टर से हम जब मिलने गए थे सूरत तो उन्होंने बोला कि एक मेडिसिन दी है पाँच दिन की, वो पूरी हो चुकी है और जब टोटल फिफ्टीन डेज़ हो जाएँगे उनके पास जाए तो अगर चिपकता नहीं है तो हमें फिर से सूरत जाना है और फिर वो कुछ करेंगे, साफ़ करके स्टिचिंग या जो भी करेंगे। तो अभी मुझे आपकी दुआओं की और ज़रूरत है। और एक और चीज़ बोलना चाहती हूँ कि मैं जब प्रमोशंस करती हूँ तो लोग मुझे बहुत गलत समझते हैं।
और
तो मैं ये कहना चाहती हूँ आज कि अगर मैं प्रमोशन ना करूँ और आप लोग मुझे इतना प्यार करते हो और जब मुझे घर चलाने में दिक्कत आएगी, हस्बैंड के इलाज करवाने में दिक्कत आएगी, तो आप ज़्यादा दुखी होंगे ना? होंगे ना? Because you love, you all love me a lot, I know. तो इसीलिए मैं प्रमोशंस करती हूँ, क्योंकि नो डाउट मैं ख़राब चीज़ें आपको नहीं बताती, चीज़ें वही बताती हूँ जो मुझे पसंद आती हैं, जो हम खुद यूज़ करते हैं।
जो हम खुद यूज़ करते हैं।
लेकिन अगर मैं वो नहीं करूँगी ना तो भी आप लोगों को अच्छा नहीं लगेगा। और एक चीज़ मैंने आपसे और भी छुपाई है जो कि मैं आज आपको बता देती हूँ, जिस वजह से मैं थोड़ी परेशान भी हूँ। आपको पता है ना, मैंने आपको बताया था कि कीमो की ज़रूरत नहीं है, तो वो हमें डॉक्टर ने ही बोला था ऑपरेशन के बाद फेब्रुअरी में कि कीमो की ज़रूरत नहीं है, सेकेंड बायोप्सी के बाद ये पता चला है। लेकिन अभी जब हम मिलने गए थे डॉक्टर को कुछ दिन पहले, तो हमें डॉक्टर ने कहा कि एक बार कंफर्मेशन के लिए ऑन्कोलॉजिस्ट को मिल लो। तो अब आप सोचिए मेरे मन में कितने क्वेश्चंस होंगे। विवेक भी थोड़े परेशान हो गए, मम्मी भी परेशान हो गई, मेरे घर वाले भी परेशान हो गए, लेकिन हम लोगों ने फिर भी हिम्मत रखी हुई है, भगवान पे विश्वास किया हुआ है। ऑन्कोलॉजिस्ट जो हैं, जिनसे हमें मिलना है, जिन जिनका नाम हमारे डॉक्टर ने रेकमेंड किया है, वो यहाँ नवसारी में भी आते हैं विज़िट के लिए। सो, गए सैटरडे हम लोग गए थे दिखाने के लिए, लेकिन वो इत्तेफाक से उस दिन आए नहीं थे। तो अब नेक्स्ट सैटरडे मुझे दिखाने जाना है, तो वो भी एक तलवार लटकी है हमारे सिर पे। तो यही रीज़न है कि मैं कांस्टेंट काम करती हूँ, भले आपके रिप्लाई कर पाऊँ या ना कर पाऊँ, हार्ट दे पाऊँ ना दे पाऊँ, पर काम रेगुलर करती हूँ, व्लॉग्स रेगुलर डालती हूँ, क्योंकि मुझे अभी बहुत कुछ संभालना है, हस्बैंड का पूरा ट्रीटमेंट करवाना है। अब देखिए भगवान करे ऑन्कोलॉजिस्ट यही बोलें कि कीमो की ज़रूरत नहीं है, हम तो यही सोच के चल रहे हैं, आपकी दुआएं चाहिए इस चीज़ के लिए भी। और हो सकता है कि अगर कुछ आया तो ये सारी चीज़ों में बहुत एक्सपेंसिव ट्रीटमेंट होता है, ये सब आपको पता होगा। तो मेरा मेहनत करना बहुत ज़रूरी है, जिस वजह से जो अच्छे प्रोडक्ट्स हैं उनको मैं प्रमोशन करती हूँ, क्योंकि वो लोग मुझे <laughs> वो लोग मुझे कुछ पेमेंट करते हैं और वो पेमेंट इनके और हस्बैंड के और घर चलाने के काम आती है।
मैं भी हेल्प करती हूँ। क्योंकि अभी मेरी भी स्टडीज़ हाई हो रही है और आप लोग भी जानते हो जैसे जैसे स्टडीज़ हाई जाती है वैसे वैसे स्टडीज़ का कॉस्ट भी बहुत लगता है।
और प्रिशा का कहना है कि मम्मी मैंने मैथ्स इसीलिए लिया है क्योंकि मैं देखा है कि तू बहुत स्ट्रगल कर रही है, तो मैं तेरे लिए कुछ करना चाहती हूँ मम्मी लाइफ में।
मुझे आगे जाके मेरा ये सपना है कि मैं बीएससी करूँ, फिर एमएससी करूँ और फिर मुझे पीएचडी या कोई अच्छी डिग्री लेनी, जैसे बीएड ले लूँ या तो पीएचडी कर लूँ मैथमेटिक्स में, क्योंकि मेरा मैथ्स बहुत स्ट्रॉन्ग है इसीलिए। और आगे जाके मुझे बहुत नाम कमाना है, बहुत अच्छा प्रोफेसर बनना है और बस मैं मम्मा को हमेशा खुश रखूँ। मम्मा जितनी अभी मेहनत करी ना उतना ही मुझे मम्मी को आगे जाके आराम देना है। और एक और प्यारा सा कमेंट मुझे दिख गया मम्मी के एक वीडियो पे, नाइस वीडियो, भगवान से दुआ है आप ऐसे ही सुहागन रहो और आप भी दुआ करो भगवान से कि हम लोग भी हमेशा सुहागन रहे।
भी कहेंगे कि स्क्रीन पे रो रही है, सिंपैथी ले रही है, बिल्कुल भी नहीं। नाइसली रोई हूँ, दिल से आप लोगों के लिए प्यार उमड़ा आज कि आप लोगों ने मुझे कभी अकेला नहीं छोड़ा, मेरी हर तकलीफ़ में साथ बने रहे। मैंने रिप्लाई दिया नहीं दिया, और कभी कभी तो ऐसा हुआ है मैंने एक एक महीना किसी को हार्ट भी नहीं दिया, रिप्लाई भी नहीं किया, फिर भी अगले वीडियो पे भी कमेंट तो आते हैं 200-300, जबकि उन्हें पता होता है कि मैं रिप्लाई नहीं करूँगी। इतना प्यार, लिटरली सलाम है आप लोगों को। बस इसी तरह से साथ में बने रहिएगा क्योंकि मुझे अभी बहुत कुछ संभालना है और मैं बहुत खुशी खुशी संभाल रही हूँ। भगवान ने मुझे इस काबिल बनाया कि जब ज़िंदगी में हस्बैंड को, बच्चों को ज़रूरत पड़ी तो उस टाइम पे मैं एक पहाड़ की तरह खड़ी हो गई मेरी फैमिली के सपोर्ट में, और कहीं ना कहीं उस पहाड़ को पहाड़ आप लोगों ने बनाया। अभी नॉक कर रहा है, चलिए मैं आपसे आराम से बात करती हूँ। विवेक सो गए हैं और हम खाना वाना खा के बस मैं कमेंट पढ़ रही थी और इमोशनल हो गई और
और अब जाओ, तीन बज गए, मेरा लेक्चर है।
चलो।
तो ये है हमारी शाम की चाय का टाइम। आज थोड़ी सी इमोशनल टॉक्स हो गई, दिल में जो भी बातें थी जो बहुत दिनों से मैं आपसे करना चाहती थी और कर नहीं पा रही थी, टाइम ही नहीं निकाल पा रही थी ऐसा बैठ के बहुत बात करने का, वॉइस ओवर में व्लॉग पूरा हो जाता था। तो आज मैंने सारी बातें कर ली, इसलिए व्लॉग थोड़ा सा चिट चैट काइंड ऑफ हो गया है, लेकिन सच में मैंने दिल से आपको तहे दिल से थैंक्स बोला है, तो स्वीकार कर लीजिएगा मेरी फीलिंग्स को, मेरी ट्रू फीलिंग्स हैं। और इसके बाद हम आगे थे छत पे, शाम का टाइम है, मम्मी और अभी यहाँ पे रोज़ आते हैं थोड़ी देर के लिए, हम लोग भी आ जाते हैं कभी-कभी ऐसे ही, बस दादी पोता दोनों यहाँ पे एंजॉय करते हैं। प्रिशा भी आ जाती है, लेकिन आजकल वो पढ़ाई में बहुत ज़्यादा बिजी हो गई है। शाम के टाइम गुजरात में हवा बहुत प्यारी चलती है, जिसको एंजॉय करने अक्सर हम लोग टेरेस पे आया करते हैं। और मम्मी को भी यहाँ पे मज़ा आ रहा है क्योंकि बड़ा सा टेरेस है। मम्मी बॉम्बे में रहती हैं मेरे देवर के पास, जहाँ पे उनको टेरेस नहीं मिला है, उनके बिल्डिंग के ऊपर टेरेस पे जाने का रास्ता ही नहीं है, तो उनको यहाँ पे काफ़ी मज़ा आ रहा है और वेदर बड़ा प्यारा सा हो रहा था। और इसके बाद बहुत टाइम के बाद मैं और विवेक बाहर निकले थे और आप देख सकते हो रात के टाइम जो लॉकडाउन, थोड़ा लॉकडाउन जैसा ही माहौल है। और हम कहाँ पे जा रहे थे पता है, हमने थोड़े से मैंगोज़ और मंगवाए थे कहीं से, तो उनके घर से सिर्फ पिक करने के लिए जा रहे थे, तो जिसमें से हम कहीं बाहर नहीं निकलने वाले हैं। डायरेक्टली हमारी डिक्की में उनका जो बंदा है वो रख देगा मैंगोज़, और तकरीबन एक मन हमने फिर से मंगवा लिए, यानी कि ट्वेंटी के जी। अच्छा, कुछ लोग कंफ्यूज हो रहे थे मन के हिसाब से, क्योंकि कहीं पे एक मन का मतलब होता है फोर्टी के जी, लेकिन हमारे गुजरात में एक मन को ट्वेंटी के जी से गिनते हैं। तो वो हिसाब से मैंगोज़ का सीज़न है, बहुत अच्छे से मैंगोज़ हम लोग खा रहे हैं। आई होप आप लोग भी खा रहे होंगे। मुझे कमेंट करके बताना, और आज का व्लॉग कैसा लगा लाइक ज़रूर करना, और मम्मी की रेसिपी ज़रूर से ट्राई करना। और डिनर में क्या बन रहा है वो रेसिपी मैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में शेयर करती हूँ, नहीं तो व्लॉग बहुत लंबा हो जाएगा। तो आज मेरी जो भी मैंने फीलिंग्स मेरे मन में थी आपके लिए वो भी बता दी, और ये भी बता दिया मेरे मन में आखिर क्या उलझन थी, क्योंकि हमें अभी ऑन्कोलॉजिस्ट को मिलना है और जिस वजह से मैं काफ़ी अंदर से परेशान सी हूँ। थोड़ी परेशानी तो बनती है ना, जायज़ है, क्योंकि अभी तक हमने सोचा था कीमो की ज़रूरत नहीं है, लेकिन डॉक्टर ने ये कह के एक मन में वो पैदा कर दिया शंका कि क्यों ऐसा बोला कि एक बार मिलना ज़रूरी है। तो वो मिल के मैं आपको बाद में बताती हूँ, अभी मिलना बाकी है। चलिए इस व्लॉग को मैं एंड करती हूँ और दुआएं कीजिएगा आप। Love you so much, take care, good night and bye bye.